नमस्कार दोस्तों स्वागत है आप सभी का बैंकिंग अपडेट में उम्मीद करते हैं कि आप सभी लोग अच्छे होंगे दोस्तों अगर बात करें इस बार तो कहीं न कहीं SBIPO की नौटिफिकेशन पिछले कुछ सालों के ट्रेंड के साब से थोड़ा सा डिले हो चुकी है अब सारे कंडिडेट के मन में सवाल तो नौटिफिकेशन का है इसके साथ साथ एक सवाल और है कि सब एज का क्राइटेरिया एज काउंट हमारा कब से होगा नौटिफिकेशन जब भी आती है तो age count कपसे होगा देखो दोस्तों अगर पिछले कुछ सालों का अगर हम लोग trend को देखें चाहें आप 2023 की बात करो 2022 की बात करो पिछले दो सालों में notification SBAPO की September मन्त में आई थी और 2021 में October मन्त में आपकी notification SBAPO की release हुई थी ठीक है तो पिछले तीन सालों का आगड़ा जो भी ह संबंत में आए लेकिन जो age count का criteria है वो आपका एक अप्रेल से ही लिया जाता है तो इस बार भी notification आपकी जिस भी time पे आए expected यही है कि जो SBAPO में age count का criteria है वो एक अप्रेल 2024 से ही होना चाहिए ठीक है तो काफी सारे लोगों के age criteria को लेकर comments आ रहे थे तो उमीद करते हैं यह doubt आपका clear हो गया होगा इसके अलावा अगर आपका कोई भी doubt है SBAPO के संबंदित में तो आप हमें comment section में पूछ सकते हैं बा